DEar students, सबसे पहले त्यौहार की बहुत बहुत बधाई और शुभकामनाएं। पूरे मन से त्यौहार मनाएं और फिर ऊर्जस्वित होकर जल्द से जल्द अपनी जगह पकड़ लें, इसलिए कि हमारा टारगेट बड़ा है, लक्ष्य बड़ा है, तो हमें किसी भी तरह के कोताही या फिर ढिलाई से बचना है। परसों से आपके 10 टॉपिक्स भी आने लगेंगे, तो फिर आपका रूटीन ऑलरेडी ऐसे ही ट-, बहुत टाइट है और भी टाइट हो जाएगा, टफ हो जाएगा। तो जल्द से जल्द आ जाएं अपनी जगह पे और लग जाएं अपने लक्ष्य को भेदने में। आज का ये एपिसोड दरअसल चौंसठ बाई दो यानी sixty four oblique two number का एपिसोड है, यानी क्रम में ये चौंसठवां एपिसोड है bpsc का। साथ ही ये सेट प्रैक्टिस का दूसरे नंबर का एपिसोड है। और एक बहुत बहुत इंपॉर्टेंट घोषणा, बहुत इंपॉर्टेंट, वेरी इंपॉर्टेंट, एक सप्ताह के बाद आपको एलेवेंथ और ट्वेल्थ का History का एनसीईआरटी लेकर रखना है। हम, हमने आपको पहले कह दिया है, आपको टाइम दे दिया है। एनसीईआरटी हमें एंशिएंट और मॉडर्न का अच्छे से पढ़ना पड़ेगा, इसलिए कि कुछ डेप्थ वाले प्रश्न उसी से बनेंगे। तो एलेवेंथ और ट्वेल्थ हम लोग इस बुक को एकदम से 10 दिन के अंदर ख़त्म कर लेंगे। ये हम लोग देखेंगे, चलेंगे हम लोग कैसे हमें ख़त्म करेंगे, ये हम लोग इस पर डिस्कस करेंगे। आपको हमने पहले कह दिया है एलेवेंथ और ट्वेल्थ का History का एनसीईआरटी यानी एंशिएंट और मॉडर्न आपको लेकर रखना है। साथ ही बिपिन चंद्रा का मॉडर्न इंडिया फ्रीडम स्ट्रगल आपको लेकर रखना है। फिर से सुन लीजिए, एनसीईआरटी एलेवेंथ और ट्वेल्थ जिसमें एंशिएंट इंडिया, प्राचीन भारत और आधुनिक भारत, दो आपको टॉपिक्स कवर होंगे। तो ये आप करेंगे एनसीईआरटी का एंशिएंट और मॉडर्न एलेवेंथ और ट्वेल्थ का History का आप लेकर रखेंगे। साथ ही बिपिन चंद्रा की भारतीय स्वतंत्रता संग्राम यानी फ्रीडम स्ट्रगल वाली बुक को आपको खरीदना है। बहुत ज़बरदस्त, बहुत इंपॉर्टेंट बुक है, आप पढ़ेंगे तब देखेंगे कितना मज़ा आएगा। और हम लोग जब कंबाइंड करेंगे तो इसमें करना भी आसान हो जाएगा, समझना भी आसान होगा। तो एक सप्ताह के बाद इसे हम लोग कवर करेंगे। इसे हमने पहले कह दिया है, आप इसे लेकर रखेंगे, किसी भी तरह से कहीं से भी आप मंगा लें। इसमें पेज वाइज हम लोग चलेंगे, 20 पेज 15 पेजेस डेली इसमें समाप्त होंगे। तो चलिए, ये इन्फॉर्मेशन आपको दिया जा चुका है, उम्मीद है कि आप इस पे अमल करेंगे, इसका बड़ा लाभ मिलेगा। आज के 30 क्वेश्चंस बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत इंपॉर्टेंट और कंसेप्ट बेस्ड के साथ आपके डायरेक्ट आने वाले प्रश्न। चाहिए देखते हैं। पहला क्वेश्चन ये है। आज का, का एक पिछला जो एक, एक नंबर का एपिसोड था सेट प्रैक्टिस का, उसके बाद ये दूसरा नंबर है। तो 30 प्रश्न आपको दिए जा चुके हैं, आज 31वां प्रश्न चलेगा। इसमें नंबर जो है क्रम से चलेगा। अमृतसर के जालियांवाला बाग में भीड़ का दमन हुआ, नीचे डेट्स देख लें।
हर क्वेश्चन को आपको सोचकर जवाब देना है, टाइम लें आप। तो इसका आंसर हो जाएगा बी, तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस, जालियांवाला बाग मैसेकर हुआ था। आज का बत्तीसवां प्रश्न, क्रम में यह बत्तीसवां है। लंदन में द्वितीय गोलमेज सम्मेलन की असफलता इनकी छत्र छाया में हुआ। क्वेश्चन को समझ लें, इसके सेंटेंसेस थोड़े अलग हैं। सेकंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस की असफलता इनकी छत्र छाया में हुआ, नीचे चॉइसेस हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा गांधी इरविन समझौता, यानी इरविन गांधी समझौता, जो 5 मार्च 1931 को हुआ था। इसी के बाद दरअसल Mahatma Gandhi second round table conference में भाग लेने के लिए लंदन गए थे, जो पूरी तरह से असफल रहा था। राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस एक असफल सम्मेलन था। तैंतीसवां प्रश्न, सन 1932 में निम्नलिखित में से एक आदेश पारित करके अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी को गैर कानूनी घोषित कर दिया गया। यह आदेश क्या था? इसके बाद महात्मा गांधी को गिरफ्तार कर लिया गया था, कांग्रेस को इलीगल घोषित कर दिया गया था, गैर कानूनी और संवैधानिक घोषित कर दिया गया था। तो ये कौन सा आदेश था? तो इसका आंसर हो जाएगा डी, वायसराय का विशेष अध्यादेश। इसी के द्वारा इलीगल घोषित किया गया कांग्रेस को और महात्मा गांधी को गिरफ्तार कर लिया गया था। चौंतीसवां क्वेश्चन, स्वाधीनता आंदोलन के दौरान महात्मा गांधी के करीबी मित्र कौन थे? चार चॉइसेस दिए गए, सोचकर। तो इसका आंसर हो जाएगा रेवरेंड चार्ली एंड्रयूज, यानी सी एफ एंड्रयूज, जिन्हें महात्मा गांधी प्यार से दीन बंधु एंड्रयूज कहते थे। दरअसल ये इंग्लैंड के एक पादरी थे और भारत में पूरे राष्ट्रीय आंदोलन के दौरान तीस के दशक में खासकर ये महात्मा गांधी के साथ जुड़े रहे। पैंतीसवां क्वेश्चन, प्रथम भारतीय जिन्होंने स्वतंत्र भारत में गवर्नर जनरल का पद धारण किया, यानी इंडिपेंडेंस के बाद वह पहले भारतीय जो गवर्नर जनरल बने। तो इसका आंसर हो जाएगा सी राजगोपालाचारी। दरअसल इंडिपेंडेंस के बाद, स्वतंत्रता के बाद माउंटबेटन ही भारत के गवर्नर जनरल थे, लेकिन उसके बाद प्रथम भारतीय सी राजगोपालाचारी बने। छत्तीसवां क्वेश्चन, इलाहाबाद में संपन्न कांग्रेस कार्यकारिणी की बैठक में निम्नलिखित सदस्यों में से एक भारत के नाजीवाद, फांसीवाद और साम्राज्यवाद विरोधी निश्चित रुख के कारण जापान के विरुद्ध गुरिल्ला युद्ध की अपनी योजना के पक्ष में बहुमत जुटाने में सफल रहे।
ये एक बड़ा स्टेटमेंट है, थोड़ा सा टाइम लेकर इसके आंसर्स बनाने चाहिए। आप टाइम ले लें। तो इसका आंसर हो जाएगा डी, जवाहरलाल नेहरू। याद रखें, सुभाष चंद्र बोस आप ना सोचें, चूंकि इस समय सुभाष चंद्र बोस भारत में नहीं थे, भारत के बाहर थे। आज का सैंतीसवां क्वेश्चन, महात्मा गांधी का मानना था कि द्वितीय विश्व युद्ध में भागीदारी का मतलब निम्नलिखित सिद्धांत का उल्लंघन होगा। सोच लें, टाइम लें। तो इसका आंसर हो जाएगा अहिंसा, डी, नॉन वायलेंस। महात्मा गांधी इसके फेवर में कभी नहीं रहे कि जब कोई कमजोर है तो उस पर हमला किया जाए या उसका फायदा उठाया जाए। अड़तीसवां क्वेश्चन, सन 1935 के विधेयक के तहत गठित संयुक्त संसदीय समिति यानी ज्वाइंट पार्लियामेंट कमेटी के अध्यक्ष निम्नलिखित में कौन थे जिनके परिणाम स्वरूप भारत शासन अधिनियम 1935 पारित हुआ? टाइम ले लें। ये जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 आया था, ये किसके कमेटी के सिफारिश पर आया था? किस कमेटी के सिफारिश पर? इसका आंसर हो जाएगा ए, लॉर्ड लिनलिथगो। आज का उनचालीसवां प्रश्न, 1906 में लॉर्ड मिंटो से शिमला में मिले मुसलमानों के शिष्टमंडल ने क्या प्रार्थना की? मिंटो से जाकर मिला था ये शिष्टमंडल, इसने क्या प्रार्थनाएं की, प्रेड फॉर? तो इसका आंसर हो जाएगा ए, मुसलमानों के लिए पृथक निर्वाचन मंडल की व्यवस्था। 1909 में यह आ भी गया था मॉर्ले मिंटो सुधार में पहली बार। चालीसवां क्वेश्चन, नागरिक सेवाओं के लिए प्रतियोगी परीक्षा प्रणाली को यानी सिविल सर्विसेज exam को सिद्धांततः कब स्वीकार किया गया? एग्जामिनेशन इसका कब से शुरू हुआ, किस एक्ट में यह प्रावधान किया गया? तो इसका आंसर हो जाएगा बी, अठारह सौ तिरपन। लंदन में ये exam लेने की व्यवस्था की गई, जहां से आईसीएस बनकर लोग निकलते थे। भारत के पहले आईसीएस सत्येंद्र नाथ टैगोर थे, जो रविन्द्रनाथ टैगोर के बड़े भाई थे। अठारह में ये पास आउट हुए थे। आज का इकतालीसवां प्रश्न, विश्व के विशाल मोड़दार पर्वतों की रचना आज से लगभग कितने मिलियन वर्ष पूर्व हुई थी? सोच लें, थोड़ा सा टफ क्वेश्चन है ये, बल्कि काफी टफ क्वेश्चन है। तो इसका आंसर हो जाएगा 30 मिलियन। दरअसल टर्शियरी पीरियड में ये सारे मोड़दार पर्वत जो दो प्लेटों के टकराने से उठे, ये दरअसल छह सौ छियासठ से लेकर 3 मिलियन वर्ष के बीच में ये सारे आए। तो 30 मिलियन यहाँ पर आंसर हो जाएगा। आज का बयालीसवां क्वेश्चन, विश्व के 80 प्रतिशत सक्रिय ज्वालामुखी एक्टिव वोल्केनोज किन पेटियों में मिलते हैं? 80 परसेंट वोल्केनोज कहाँ मिलते हैं?
ये भी थोड़ा डेप्थ वाला क्वेश्चन है, आप टाइम ले लें। तो इसका आंसर हो जाएगा ए, दो और तीन। आप जान लें कि पूरा जो पैसिफिक ओशन है उसके डीप में ये पूरा जो बेल्ट है इसे रिंग्स ऑफ फायर्स कहते हैं। तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा दो और तीन। आज का तैंतालीसवां क्वेश्चन, विश्व के विशालतम स्वर्ण क्षेत्र गोल्ड माइंस दक्षिण अफ्रीका के निम्नलिखित में से कौन सी पर्वत श्रेणियों में पाए जाते हैं? देखिए अगेन एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, गोल्ड माइंस जो दक्षिण अफ्रीका के हैं ये किन माउंटेन रेंजेस में पाए जाते हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा सी, विटवाटरसरैंड। देखिए ये क्वेश्चन टफ लग रहा है, लेकिन आप जान रहे हैं कि साउथ अफ्रीका के जो गोल्ड माइंस हैं ये विश्व के दो सबसे बड़े गोल्ड माइंस हैं। तो आप जैसे ही इस टॉपिक पे आएंगे पहला ही लाइन मिलेगा जोहान्सबर्ग में विटवाटरसरैंड। तो ये टफ दिख रहा है लेकिन ये उतना टफ भी नहीं है। वैसे सोने के उत्पादन में चाइना प्रथम पोजीशन पे है। चालीसवां क्वेश्चन, विश्व के अधिकतम जल शक्ति वाले संभावित नदी बेसिन कौन से हैं? ध्यान रखें, जल शक्ति वाले, हाइड्रोइलेक्ट्रिक, इनकी संभावनाओं से भरे कौन सी नदियां हैं? ग्रुप, टाइम ले लें आप। तो इसका आंसर हो जाएगा ए, कॉन्गो, कोलंबिया और यांग सिकियांग। ये सारी ऊंचे पहाड़ों से बहते हैं और कॉन्गो तो अफ्रीका की दूसरी सबसे बड़ी नदी है और पानी बहा कर ले जाने के मामले में अमेज़न के बाद दूसरा पोजीशन कॉन्गो का है। तो आज का पैंतालीसवां प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन से प्रमुख समूह में हमें विश्व के दो तिहाई जनसंख्या का मधुमक्खी के छत्ते के जैसा कंसंट्रेशन देखने को मिलता है? कमाल का क्वेश्चन, बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत कंसेप्चुअल। देखिए कंसंट्रेशन कह रहा है दो तिहाई जनसंख्या का मधुमक्खी के छत्ते के जैसा लगता है। पूरा टाइम आप लें, इस तरह के प्रश्नों को हड़बड़ा के नहीं मारना है। आप दिमाग लगाएंगे तो आंसर निकल आएगा। तो इसका आंसर हो जाएगा दक्षिण पूर्व Asia, C, south east Asia, जहां जिसमें इंडोनेशिया, मलेशिया, थाईलैंड ये सारे हैं। साथ ही ये एशिया का ऐसा देश है जो विश्व की बड़ी जनसंख्याओं का प्रतिनिधित्व करता है। अगर दक्षिण एशिया को भी इसमें ले लें तो भारत और बांग्लादेश, पाकिस्तान जैसे देश भी आ जाएंगे। तो ये दरअसल विश्व की दो तिहाई जनसंख्या का प्रतिनिधित्व करते हैं, तो कहना ही नहीं है। छियालीसवां प्रश्न, भारत में तांबा, सोना, लोहा, कोयला से संबंधित निम्नलिखित क्षेत्रों का सही क्रम क्या है? अगेन एक बहुत अच्छा क्वेश्चन। ये एक क्वेश्चन में दरअसल चार पांच क्वेश्चंस हैं, तो ये क्वेश्चन आप सही करते हैं या नोट डाउन करते हैं तो दरअसल आप चार पांच क्वेश्चंस को एक साथ करते हैं।
तो इसका आंसर हो जाएगा ए, तांबा खेतड़ी राजस्थान में, सोना कोलार कर्नाटक में, कुद्रेमुख अगेन कर्नाटक, लोहा कुद्रेमुख, उसके बाद कोयला झरिया। तो 46 का ए। आ जाइए सैंतालीस नंबर क्वेश्चन, हिमालय काट कर एवं बहकर आने वाली नदियाँ कौन सी हैं? बहुत बहुत ध्यान से बनाने वाला क्वेश्चन। इसके लाइंस को आप पढ़ें, बल्कि एक ही लाइन है तो इसके लाइन को आप ध्यान देकर पढ़ें तभी आंसर करें। बहुत दिमाग से बनाने का है। इसका आंसर हो जाएगा बी, ब्रह्मपुत्रा, सतलज और सिंधु। ये तीनों मानसरोवर से निकलती हैं और विश्व ये पूरे हिमालय को काट कर और बहकर आती हैं। अड़तालीस नंबर, भारत में सूची एक से सूची दो में कोरिलेट करना है और फिर आंसर्स आपको निकालने हैं। टफ क्वेश्चन है थोड़ा, लेकिन इसमें आपको दरअसल वन के प्रकार और उनके रीजन्स, टाइप ऑफ फॉरेस्ट और उनके क्षेत्र को मैच करना है। लेकिन एक बड़ा टफ क्वेश्चन, हालाँकि यह आसानी से बन सकता है अगर आप थोड़ा दिमाग लगा लें, थोड़ा सा ट्राई अच्छे से कर लें। दिमाग तो आप लगा ही रहे हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा सी। देखिए इसका आंसर सी है। बहुत ही आसान क्वेश्चन था। अगर आपने कच्छ मैंग्रोव फॉरेस्ट के बारे में पढ़ा होगा तो बिल्कुल यहाँ पर सिर्फ डी से ही ये आंसर बन जाएगा, डी का तीन। क्योंकि हम सभी जानते हैं मैंग्रोव फॉरेस्ट पश्चिम बंगाल में खासकर पाया जाता है, सुंदरवन में। तो यहाँ पर इसका सी आंसर हो जाएगा। फिफ्टी, पचासवां नंबर क्वेश्चन, भारत की जनसंख्या कब सौ करोड़ की हो गई? ध्यान से, ये भी क्वेश्चन थोड़ा टफ है। भारत की कौन सी जन, भारत की जनसंख्या कब सौ करोड़ हो गई? तो इसका आंसर हो जाएगा ए, मई 2000 में। आइए आज का इक्यावनवां फिफ्टी वन क्वेश्चन देखते हैं। किस राज्य की अन्य देशों के साथ कोई भौगोलिक सीमा नहीं है? ये एक आसान क्वेश्चन है। तो इसका आंसर हो जाएगा डी, हरियाणा। आज का अगला क्वेश्चन बावनवां क्वेश्चन आपको बताना है कि वर्तमान राष्ट्रपति श्री रामनाथ कोविंद के बारे में कौन सा कथन सही नहीं है, राइट नहीं है। तो इसका आंसर हो जाएगा डी, ये देश के पहले नहीं बल्कि दूसरे दलित राष्ट्रपति हैं। के आर नाना नारायणन पहले दलित राष्ट्रपति थे। आज का तिरपनवां, भारतीय संविधान में निम्नलिखित पदों का कौन सा क्रम यानी प्रोटोकॉल सही है?
सोच लें, ये भी थोड़ा टफ क्वेश्चन है। तो इसका आंसर हो जाएगा बी, राज्यपाल, चीफ जस्टिस, मुख्यमंत्री और तब चुनाव आयोग, मुख्य चुनाव आयुक्त। चौवनवा क्वेश्चन, भारत के राष्ट्रपति को केंद्र राज्य राजकोषीय संबंधों के बारे में सुझाव किसके द्वारा दिया जाता है? ये भी क्वेश्चन सोचकर आप बनाएं। देखिए इसमें History, Polity और Geography के क्वेश्चंस हैं इस क्रम में जो अभी चल रहा है क्रम, सोच के इसके आंसर करें। तो इसका आंसर हो जाएगा डी, फाइनेंस commission यानी वित्त आयोग, केंद्र और राज्यों के बीच करों का बंटवारा। आज का पचपनवां क्वेश्चन, नीति आयोग का अध्यक्ष कौन है? सोचकर आप बनाएं, हड़बड़ाएं नहीं। नीति आयोग के योजना आयोग अब नहीं है, उसके जगह पर नीति आयोग आ गया है। तो इसका आंसर हो जाएगा डी, श्री नरेंद्र मोदी। नीति आयोग आप जानते हैं कि इसके अध्यक्ष पदेन अध्यक्ष होते हैं प्रधानमंत्री, तो अभी प्रधानमंत्री होंगे इसके डी। आज का अब अभी वर्तमान में इसके उपाध्यक्ष हैं श्री राजीव कुमार और अमिताभ कांत सीईओ हैं, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर। छप्पनवा क्वेश्चन, राज्यसभा में कुल सीटों की संख्या कितनी है? सोचकर तो इसका आंसर हो जाएगा सी 250। आज का 57 संतावनवा क्वेश्चन, धन विधेयक के लिए किसकी पूर्व अनुमति यानी प्रायर कंसेंट लेना आवश्यक है, जिसे राज्यसभा 14 दिन के अंदर पारित करती है? सोचकर मारे हम। तो इसका आंसर हो जाएगा बी, राष्ट्रपति। आज का अंठावनवा क्वेश्चन, वह कौन सी सभा है जिसका अध्यक्ष उसका सदस्य नहीं होता? टाइम ले लें। तो इसका आंसर हो जाएगा राज्यसभा। राज्यसभा के सभापति यानी चेयरमैन होते हैं उपराष्ट्रपति, जो इसके सदस्य नहीं होते। उनसठवां क्वेश्चन, संविधान के तिहत्तरवें संशोधन के संबंध किससे है? 73 अमेंडमेंट ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन ये किससे रिलेटेड है? सोच लें। तो इसका आंसर हो जाएगा सी, पंचायती राज। आज का आखिरी क्वेश्चन, साठवां क्वेश्चन, लोकसभा की कार्यवाही में कौन भाग नहीं लेता? आराम से सोचकर आप आंसर करें। तो इसका आंसर हो जाएगा सब समय अनुसार लोकसभा की कार्यवाही में भाग ले सकते हैं। तो आज का ये एपिसोड यहीं पर रुकेगा। जल्द से जल्द आपका 10 टॉपिक्स आएगा, बल्कि कल रात से 10 टॉपिक्स आने लगेगा। आप अपनी तैयारी में लग जाएं। उम्मीद है कि आपने इस सेट को एंजॉय किया होगा और इसकी गहराई को भी समझा होगा। अपनी तैयारियों को इसी तरह से आगे बढ़ाना है।
सेट प्रैक्टिस के नाम से अब तीसरा एपिसोड आएगा, जब भी आएगा, जो नंबर होगा तीसरा। तो यहीं पर आपसे इजाज़त लेंगे, अपना ध्यान रखें और अपनी संचित ऊर्जा का आप भरपूर प्रयोग करें आने वाली परीक्षा की तैयारी के लिए। Take care.